हे गाइस, मेरा नाम है कपिल और एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो बात कर लेते हैं बिटकॉइन की, क्योंकि बिटकॉइन दोबारा फिर मुझे यहाँ पे थोड़ा सा बुलिश नज़र आ रहा है। तो अभी बात करेंगे कि क्या यहाँ से बिटकॉइन फिर से एक वैसी ही स्पाइक लगाएगा या हल्की फुल्की स्पाइक लगा के नीचे की तरफ का करेक्शन करेगा। तो चलिए कर लेते हैं शुरू। वीडियो को ध्यान से देखना, जो लोग चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए कर लेते हैं शुरू। तो सबसे पहले हम देखते हैं वन आवर का चार्ट। ये वन आवर का चार्ट है और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर btc में बन रहा था और अभी उसका ब्रेकआउट हो चुका है। तो जब इस तरह का कोई पैटर्न ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कि ऊपर तक जाए, ठीक है। और ऊपर तक कितना जाए, ये जो आप यहाँ पर ये कैंडल देख रहे हैं, इसकी जो सबसे हाई कैंडल है इस पैटर्न की, वहाँ तक तो इसका जाना कंफर्म ही है। तो यहाँ पे twenty three thousand three hundred fifty के आसपास की रेंज हो सकती है जहाँ पे btc अभी फ़िलहाल जा सकता है आज या कल तक, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और हो सकती है कि फिर से लोगों को बुल ट्रैप में फंसाया जाए, यहाँ से ऊपर की तरफ जाए, लोग फंसें और लिक्विडेशन लेके जो भी यहाँ पे लिक्विडिटी होगी उसको लेके btc नीचे की तरफ भी फॉल हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो btc इस चैनल में, ये जो आप पैरेलल चैनल देख रहे हैं, इस चैनल में btc अभी चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ तक जाए, हो सकता है तेईस हज़ार पाँच सौ तक जाए और फिर नीचे की तरफ एकदम से करेक्शन करे। तो जो भी करे सोच समझ के करे, और जैसे कि मैंने कहा कि फ्यूचर्स को भी थोड़ा अवॉइड करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी एक बार देखते हैं फोर आवर, फिर डेली, फिर वीकली, सारी चीज़ें देखेंगे अभी, ठीक है। तो फोर आवर में भी लगभग वैसा ही है। अभी हम सल, अभी हम सीधा चलते हैं डेली के चार्ट पे। तो देखिए ये रहा डेली का चार्ट और ये हमारा दूसरा टारगेट ऑलमोस्ट हिट हो चुका था। जैसा कि मैंने आपको परसों की वीडियो में बताया था कि डेली कैंडल बहुत बढ़िया बुलिश बनी है, तो ये कैंडल कम से कम आधी तो जानी ही चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडल काफ़ी ऊपर तक गई है, लगभग इसके आधा फिफ्टी परसेंट तक कैंडल बनी है, फिर उसके बाद नीचे की तरफ आ गई है। यहाँ पर आप देखेंगे तो प्राइस लगभग twenty three thousand three hundred sixty के आसपास जाके वापस आया है और कल की जो कैंडल है वो रेड है। यहाँ पे थोड़ा सा बेरिश मोमेंट ये हमें दिखा रही है, ये वाली जो कैंडल है। अब देखिए जब इस तरह की कैंडल्स बनती हैं, एक बड़ी कैंडल, फिर एक वीक वाली कैंडल और फिर एक रेड कैंडल, तो नेक्स्ट कैंडल में क्या होता है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। जो मैक्सिमम मैंने एक्सपीरियंस किया है वो क्या होता है, तो रेड कैंडल के बाद जो नेक्स्ट ग्रीन कैंडल बनती है वो यहाँ, ये जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हैं इसकी विक तक या इससे थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करती है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे स्टॉप लॉस वगैरह लगे होते हैं लोगों के, तो वो कैंडल क्या करती है, यहाँ से लिक्विडिटी लेके और फिर नीचे की तरफ का रुख करती है। तो कुछ इस तरीके से भी हो सकता है आज की डेली कैंडल में, ठीक है। तो अलर्ट रहें, थोड़ा सा सोच समझ कर स्टॉप लॉस वगैरह लगाएं और मेरे हिसाब से तो फ्यूचर्स ना ही करें तो ही बेटर है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप देख रहे हैं btc सीधा ऊपर की तरफ ही चले जा रहा है। तो करेक्शन यहाँ पे अभी वैसे वाला करेक्शन नहीं आया जिसकी सबको ज़रूरत है। तो यहाँ पे अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि करेक्शन आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे आरएसआई भी ओवरबोट कंडीशन में है, बहुत ज़्यादा ओवरबोट है। ये पहले तो यहाँ पे 88 तक गई और अभी फ़िलहाल भी 85 के आसपास है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वेट करना है। अब एक बार वीकली का भी देख लेते हैं, क्योंकि वीकली का माहौल थोड़ा सा मुझे बुलिश दिखाई दे रहा है। तो अभी ये वीकली चार्ट है, तो यहाँ पे देखिए ये ये वाली कैंडल, फिर इसके बाद ये वाली कैंडल और अभी तीसरी कैंडल यहाँ पे बनने जा रही है। तो मैक्सिमम देखिए क्या होता है कैंडल्स के साथ, या तो कैंडल जैसे ही ये कैंडल ख़त्म होती है या तो यहीं से ग्रीन होनी स्टार्ट हो जाती है और फिर ऊपर जाने के बाद फिर वापस से नीचे की तरफ का रुख करती है। या क्या होता है, कैंडल यहाँ से स्टार्ट होती है, पहले नीचे आती है, रेड होती है और फिर ऊपर की तरफ का रुख करती है। तो यहाँ पे ये कैंडल एकदम से स्टार्ट हो गई है, छोटी सी विक बनी है इसमें, तो यहाँ पर ज़्यादा चांसेस इसके ये है कि ये एक बार ऊपर जाएगी और फिर ये वापस से नीचे का रुख करेगी। क्योंकि ये इस सप्ताह की कैंडल क्लोज हो चुकी है, ये आज से नई कैंडल स्टार्ट हुई है। तो पूरे सप्ताह की कैंडल का बढ़िया तरीके से आपको वेट करना है एक बढ़िया कंफर्मेशन के लिए। अगर ये वाली कैंडल रेड हो जाती है तो फिर यहाँ से करेक्शन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे। प्राइस अगर पहुँचेगा तो 20,500 तक तो बड़ी आसानी से पहुँच जाएगा प्राइस, ठीक है, अगर ये कैंडल रेड हो जाती है। तो अगर आप लोगों ने ऑल्ट कॉइन्स में प्रॉफिट बुक नहीं किया है और आप प्रॉफिट में हैं, अच्छे खासे प्रॉफिट में अगर हैं, तो प्रॉफिट ज़रूर बुक कर लेना, क्योंकि मार्केट में करेक्शन आएगा और ज़रूर आएगा और फिर आप उन कॉइन्स को दोबारा से फिर बाय कर सकते हैं। पूरा का पूरा सेल नहीं करना है, 50% या 30% आपको सेल करके प्रॉफिट बुक करना है। अगेन अगर आप बाय करना चाहते हैं तो जैसे ही आपको डिप मिले आप फिर से बाय कर सकते हैं। मैं इसी तरह से कर रहा हूँ, तो मैं अपने विचार आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको ठीक लगे तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। नहीं तो क्या होता है कि मार्केट एकदम से फिर नीचे आती है, लेकिन जो आपका प्रॉफिट अभी आपको दिखाई दे रहा है वो आप कैश आउट नहीं करा पाते, उसको आप भुना नहीं पाते, वो केवल और केवल फिर नंबर्स में रह जाता है। तो इसीलिए अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा खासा प्रॉफिट अगर है तो उसको आप बुक कर लीजिए, ठीक है। अगर प्राइस डाउन आता है तो अगेन आप उसको बाय कर सकते हैं। अब देखिए बात कर लेते हैं मूविंग एवरेज की, कि यहाँ पर जो हमारे मूविंग एवरेज है वो यहाँ पे क्या कर रहे हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको कल परसों की वीडियो में बताया था कि गोल्डन क्रॉस की यहाँ पे तैयारियाँ चल रही हैं, तो अभी देखिए यहाँ पे और ज़्यादा क्लोज आ चुकी है पिछले दो दिनों में।
उस दिन जब मैंने आपको बताया था तो ये थोड़ा सा यहाँ पर डिस्टेंस थी, लेकिन अभी आप देख रहे हैं जैसे जैसे प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है तो यहाँ पे कैंडल्स और ज़्यादा नज़दीक आती जा रही है। तो अगर इसी तरह चलता रहा, हल्का फुल्का करेक्शन और फिर ऊपर की स्पाइक, हल्का फुल्का करेक्शन ऊपर की स्पाइक, तो बहुत जल्द हमें यहाँ पे गोल्डन क्रॉस होते हुए दिखाई देगा, जो कि मार्केट के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होगा। और गोल्डन क्रॉस से पहले ही मैं आपको बता दूं, गोल्डन क्रॉस से पहले ही मार्केट काफ़ी ऊपर जा चुकी होती है। इसके मैं कुछ आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ पिछले जब जब गोल्डन क्रॉस हुआ है। देखिए यहाँ पर ये गोल्डन क्रॉस हुआ था यहाँ पर, ठीक है, लेकिन प्राइस यहाँ से यहाँ पहुँच गया था, तब जाके ये गोल्डन क्रॉस हुआ था। फिर उसके बाद सेकंड जंप ली थी प्राइस ने। तो एक बार जब ये गोल्डन क्रॉस होता है उससे पहले प्राइस काफ़ी ऊपर जा चुका होता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वैसा ही सेम जब डेथ क्रॉस होता है तो डेथ क्रॉस होने से पहले भी प्राइस काफ़ी नीचे जा चुका होता है, उसके बाद डेथ क्रॉस होता है और उसके बाद और ज़्यादा प्राइस फिर नीचे की तरफ फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और बहुत अच्छे तरीके से आपको प्रॉफिट वगैरह सब कुछ बुक करना है, ज़्यादा जल्दबाजी भी नहीं करनी है। अगर आपने बहुत लॉन्ग टर्म के लिए कॉइन्स को होल्ड रखा हुआ है तो आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, लेकिन अगर आपने एक साल या छः महीने के लिए कॉइन्स को होल्ड किया हुआ है तो प्रॉफिट बुक करना आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि कंटिन्यू यहाँ से आप देख रहे हैं प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है, प्रॉफिट बुक कर लीजिए कि करेक्शन एकदम से आएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपका जो प्रॉफिट है वो फिर से लॉस में बदल गया। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। समय देने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।